Hello everyone, welcome to Doubtnut and welcome to your IT class. तो बच्चों मेरा नाम है आकर्ष और मैं आपका कंप्यूटर एजुकेटर। तो बच्चों जैसे कि हम जो यूनिट हमारी चल रही है Database Management System, तो उसी को कंटिन्यू करते हैं और आज के लेक्चर में हम बात करेंगे डेटा टाइप्स की। कि हमने बात करी थी आरडीबीएमएस की, टेबल्स की बात करी थी, रोज की बात करी थी, कॉलम्स की बात करी। तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे जो हमारा टॉपिक होने वाला है data types in open office. तो मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर यूज करेंगे जिसका नाम है Open Office. तो उसके अंदर कुछ डेटा टाइप है और वो डेटा टाइप हमारे लिए क्यों जरूरी है, हम डेटा टाइप को किस तरह से यूज करते हैं, तो इस लेक्चर के अंदर हम समझने वाले हैं। तो बच्चों और एग्जाम में आपको इससे क्वेश्चन जरूर से जरूर आएगा, तो मैं आपको सिंपलेस्ट वे में और बहुत ही आसान तरीके से समझाऊंगा कि इस लेक्चर के अंदर आपको क्या चीजें ध्यान देनी है जो कि आपकी एग्जाम के अंदर पूछी जाएंगी। तो चलिए बच्चों लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि डेटा टाइप्स क्या है। तो बच्चों मैंने बात करी थी आपसे टेबल्स की, तो हमने बात करी थी टेबल के अंदर हम क्या रखते हैं, इंफॉर्मेशन रखते हैं, रिकॉर्ड्स रखते हैं। तो रोज होती थी, कॉलम्स होते थे, हर कॉलम का कुछ ना नेम होता था, जैसे कि हमने name, roll number, subject, date, ये सब क्या थे, कॉलम के नेम थे। तो बच्चों अब डेटा टाइप्स का रिक्वायरमेंट क्यों है, हमें नीड क्यों है? देखिए जब हम टेबल क्रिएट करेंगे, जब हम आगे लेक्चर्स में पता चलेगा कि टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं Open Office के अंदर, तो हम बात करेंगे डेटा टाइप्स की, ठीक है, कि भाई जब टेबल आप क्रिएट करेंगे, हम Open Office का नाम ले रहे हैं, ठीक है, कि जब हम टेबल क्रिएट करेंगे बेटा सॉफ्टवेयर के अंदर, तो हमें एक बात का ध्यान रखना होगा, जब हम कोई भी कॉलम बनाएंगे टेबल के अंदर, टेबल के अंदर कॉलम होगा, उसका नेम होगा। अब वो कॉलम के अंदर किस तरह का डेटा रहेगा वो आपको बताना पड़ेगा, वो आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, और आपको वो स्पेसिफाई करने के लिए क्या यूज करना पड़ेगा, डेटा टाइप्स। कि भाई अगर रोल नंबर वाला कॉलम है तो हमें पता है कि रोल नंबर वाले कॉलम में हमारा जो डेटा होगा वो किस में होगा, नंबर्स की फॉर्म में होगा। या हम बात करें जो हमारा नेम वाला कॉलम है तो उसमें हमारा जो नेम होगा वो टेक्स्ट के फॉर्म में होगा। या मैं बात करूं जो हमारा डेट वाला कॉलम है तो डेट वाले कॉलम के अंदर जो डेट्स होंगी वो डेट फॉर्मेट में होंगी। तो हमारा डेटा टाइप का नीड हमें इसलिए पड़ता है कि बच्चे जब हम टेबल क्रिएट करते हैं और टेबल के अंदर जब हम कॉलम क्रिएट करते हैं तो हमें यह भी बताना पड़ता है कि हर एक कॉलम के अंदर किस तरह का डेटा कंटेन होगा, ठीक है। तो वो कौन बताएगा, वो हमें बताएंगे डेटा टाइप्स। यहां तक बात क्लियर हो गई, समझ आ गई बात। तो data types are used to identify which type of data value are going to store in the database. तो भाई बिल्कुल सही बात है कि डेटा टाइप्स हमें यह बताते हैं कि भाई आपके डेटाबेस के अंदर जो टेबल्स हैं उस टेबल्स के अंदर कॉलम है और हर एक कॉलम के अंदर किस तरह का डेटा, किस तरह की वैल्यूज स्टोर होंगी, कि नंबर्स के फॉर्म में होंगी, कि टेक्स्ट के फॉर्मेट में होंगी या डेट के फॉर्मेट में होंगी, ठीक है। तो ये सारी बातों का ध्यान कौन रखता है, डेटा टाइप्स रखते हैं। Field themselves can be <clears throat> ठीक है, तो field themselves can be different types depending on the data they contain. देखिए हर एक फील्ड, मैंने आपको बताया कि टेबल्स के अंदर फील्ड है, मान लीजिए नेम की है, रोल नंबर की है, डेट की है, ठीक है, सब्जेक्ट की है। तो भाई हर एक फील्ड है, रोल नंबर हम बोलते हैं कि रोल नंबर हमारे नंबर्स की फॉर्म में होंगे, नेम्स हमारे टेक्स्ट की फॉर्म में होंगे, ठीक है, डेट हमारी डेट के फॉर्मेट में होगी, सब्जेक्ट भी हमारे टेक्स्ट के फॉर्मेट में होंगे। अब ये फॉर्मेट का जिस तरह का डेटा स्टोर हो रहा है हर एक फील्ड के अंदर, एक कॉलम के अंदर, तो वो कुछ ना कुछ डेटा टाइप कंटेन कर रहा है और हमें हर एक कॉलम को क्रिएट करने से पहले डेटा टाइप बताना पड़ेगा। हम अगर डेटा टाइप बताएंगे तो उस कॉलम में उसी तरह का डेटा स्टोर करा पाएंगे, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। तो चलिए अब हम ये बात आपको क्लियर होगी कि डेटा टाइप्स क्यों जरूरी है हमारे लिए और डेटा टाइप्स है क्या। अब बच्चे बात करेंगे कि हमारा जो Open Office है, जो हम पढ़ने वाले जो सॉफ्टवेयर है हमारा Open Office, ठीक है, जिसको हमें यूज करके टेबल्स क्रिएट करनी है, आने वाली क्लासेस में आपको इस पे भी लेक्चर मिलेंगे, टेंशन मत लेना अभी भी, ठीक है, कि कैसे टेबल क्रिएट करेंगे मैं आपको सब बताऊंगा। अब बच्चे हमारे जो मेन इंपॉर्टेंट डेटा टाइप्स जो कैटेगराइज किए गए हैं, यहाँ पे क्या है, numeric types, alpha numeric, binary types और डेट टाइप। ये चार डेटा टाइप है, ठीक है, ये चार डेटा टाइप है जो कि कैटेगराइज किए गए हैं, ठीक है। चार डेटा टाइप है जो कि यहाँ पे क्या किए गए हैं, कैटेगराइज किए गए हैं। यहाँ पे आप फोर कर देते हैं हम, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हम इसको फोर कर देते हैं, फाइव लिखा है यहाँ पे, <clears throat> ठीक है बच्चे। अब इन कैटेगरीज के अंदर कुछ डेटा टाइप है, उसको याद रखना है कि इन कैटेगरी के अंदर कौन कौन से हैं जिनको हमको याद रखना है, ठीक है। सिंपल कुछ नहीं करना है, बस आपको याद रखना किसका क्या वर्किंग है वो भी याद रखनी है, और ये ये लेक्चर हमारा डन हो जाएगा। अब देखिए हमने बात करी नंबर्स, न्यूमेरिक, जिसको हम न्यूमेरिक भी बोल रहे हैं। अब इसके अंदर अगर हमें मान लीजिए किसी कॉलम के अंदर नंबर्स की फॉर्म में डेटा स्टोर कराना है, हमें किसी कॉलम के अंदर नंबर्स की फॉर्म में, चाहे आपका वो मार्क्स का कॉलम हो या आपका रोल नंबर का कॉलम हो या आपका परसेंटेज वाला कॉलम हो, तो नंबर्स के फॉर्मेट में होगा वहां डेटा। तो अगर हमें नंबर्स के फॉर्मेट में डेटा एंटर कराना है तो हमारे सामने यहां पे ये सारी वैल्यूज प्रेजेंट है कि न्यूमेरिक डेटा टाइप के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं। जैसे कि अगर आप किसी कॉलम के डेटा टाइप को बूलियन कर रहे हैं, आप किसी डेटा, किसी कॉलम के डेटा टाइप को क्या कर रहे हैं, बूलियन कर रहे हैं, तो it means उसमें जीरो या वन की फॉर्म में या ट्रू और फॉल्स या यस नो की फॉर्मेट में डेटा एंटर होगा, ठीक है। किस फॉर्मेट में होगा, जीरो या वन की फॉर्म में, ट्रू या फॉल्स या यस नो। कि भाई अगर किसी कॉलम को आपने क्या किया है, बूलियन डेटा टाइप दिया है, तो it means उसमें जीरो वन हो सकता है, जीरो या वन या ट्रू या फॉल्स या यस और नो, और इसके अलावा कोई भी डेटा इंसर्ट नहीं कर सकते आप, ठीक है।
इंटीजर, टाइनी इंटीजर, ठीक है। टाइनी इंटीजर का मतलब क्या है कि भैया आपको अगर मान लीजिए कोई भी ऐसा एक कॉलम है जिसमें आपको नंबर 0 से लेकर 255 तक एंटर कराने हैं, कि भाई आपका कॉलम है उसके अंदर कोई नंबर एंटर कराना है और रेंज क्या हो 0 से 255 हो, 0 से लेकर 255, तो आप टाइनी इंटीजर डेटा टाइप का यूज कर सकते हैं। आप किसका यूज कर सकते हैं? टाइनी इंटीजर का। स्मॉल इंटीजर क्या है कि भाई अगर आपका कोई नंबर है, आप माइनस टू की पावर फिफ्टीन से लेकर माइनस टू की पावर फिफ्टीन माइनस वन तक, इस रेंज तक का कोई भी डेटा एंटर कराना चाहते हैं नंबर्स के फॉर्मेट में, नंबर्स के फॉर्मेट में, तो आप स्मॉल इंटीजर का यूज कर सकते हैं, स्मॉल इंटीजर का। अगर आपको इंटीजर का यूज करना है, इंटीजर का, तो भाई आप इस रेंज के नंबर्स, इस रेंज में जो भी नंबर्स आएंगे आप इसको स्टोर करा सकते हैं। तो ये तीनों टाइप है इंटीजर, मतलब इसमें जो डेटा होगा वो इंटीजर फॉर्मेट में होगा, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में इंट लिख रहे हैं, जिसको हम क्या लिख रहे हैं बेटा, शॉर्ट फॉर्म में इंट लिख रहे हैं। अब बिग इंटीजर आता है, बिग इंटीजर में रेंज ये होगी, अगर आपके पास कोई नंबर है जो इस रेंज से लेके यहां तक की रेंज है कि माइनस माइनस टू की पावर सिक्सटी थ्री टू टू की पावर सिक्सटी थ्री माइनस वन, यहां तक का कोई नंबर है तो ये ठीक है। तो ये सारी कैटेगरीज इंटीजर की है और बस रेंज है कि भाई पर्टिकुलर रेंज के लिए हम ये डेटा टाइप यूज करेंगे। वो हम पे डिपेंड करता है कि हमारे नंबर्स की रेंज क्या है, हमारे नंबर्स की रेंज क्या है, तो उसके अकॉर्डिंग यूजर जो जब डेटाबेस क्रिएट करेगा, जब टेबल क्रिएट करेगा, उसके अकॉर्डिंग हम डेटा टाइप उसमें लगा देते हैं, ठीक है। न्यूमेरिक, अगर आपको नंबर्स के फॉर्मेट में कराना है, नंबर्स के फॉर्म में, तो मैक्सिमम यहां पर रेंज लिखी हुई है। अगर आप चाहते हो कि आपका डेसिमल के फॉर्मेट में स्टोर हो, डेटा क्या हो, नंबर्स हो, मगर डेसिमल के फॉर्मेट में स्टोर हो, तो आप डेसिमल यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको रियल नंबर्स के बारे में स्टोर कराना है, आपको रियल नंबर के बारे में, तो आप रियल यूज कर सकते हैं। फ्लोट भी डेसिमल है, ठीक है, फ्लोट भी डेसिमल वैल्यूज है, फ्लोट को भी हम डेसिमल वैल्यूज ही बोलते हैं। डबल, अगर आपको डबल टाइप का डेटा स्टोर कराना तो आप ये सारे यूज कर सकते हैं। तो आपको इसमें यह याद रखना है कि अगर आपसे एग्जाम के अंदर पूछा जाए कि नंबर डेटा टाइप के अंदर कौन कौन से डेटा टाइप आते हैं, कौन कौन से डेटा टाइप आते हैं, तो आप याद रख सकते हैं, आप इनको बस याद रखना है, ठीक है, और कुछ नहीं। बट इतना है कि इन सबको हम कॉलम के ऊपर यूज करते हैं, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा, समझ आ जाएगा, ठीक है। अब यहां पे एक और टाइप आता है जिसको हम बोलते हैं टेक्स्ट या अल्फा न्यूमेरिक डेटा टाइप, जिसको हम बोलते हैं अल्फा न्यूमेरिक डेटा टाइप या टेक्स्ट। अब इसके अंदर क्या क्या डेटा टाइप्स हैं, ये long varchar, char, varchar, varchar, ignore case. अब अब हर एक पर्टिकुलर डेटा टाइप का एक यूज है, डिस्क्रिप्शन दिया है कि भाई लॉन्ग वेयर केयर का यूज कहां करते हैं, जब हमें भाई store up to max length और number indicated by the user. भाई यूजर चाहता है कि भाई मुझे 40 कैरेक्टर्स का डेटा इंसर्ट कराना है, 40 कैरेक्टर का डेटा इंसर्ट कराना है, तो आप लॉन्ग वेयर केयर का यूज कर सकते हो। क्या आप बता सकते हो कि आपकी लेंथ कितनी है, आपके टेक्स्ट की लेंथ कितनी है, ठीक है, टेक्स्ट की लेंथ कितनी है। अगर ज्यादा बड़ी लेंथ है तो आप लॉन्ग कैर वेयर कैर का यूज कर सकते हो।
कैरेक्टर, कि भाई आपको पता है कि हमारे मेरे कैरेक्टर की लेंथ फिक्स है, कि भाई मेरे इस कैरेक्टर की लेंथ फिक्स है, इससे ज्यादा लेंथ नहीं होगी, ठीक है, इससे ज्यादा टेक्स्ट नहीं होंगे कॉलम के अंदर, तो आप वहां पे कैरेक्टर का यूज कर सकते हैं। तो एग्जैक्टली फिक्स्ड लेंथ के लिए कैरेक्टर का यूज किया जाता है, ठीक है, फिक्स्ड लेंथ के लिए। और जब हमारे पास लेंथ हमारी काफी बड़ी होती है, मैक्सिमम होती है, तो हम वहां पे लॉन्ग वेयर कैर का यूज करते हैं। वेयर कैर का कि भाई हमें पता ही नहीं है, ठीक है, कि हमें पता नहीं है, हमें मान लो हमें 20 कैरेक्टर का कराना है या 30 कैरेक्टर का कोई टेक्स्ट एंटर कराना है, तो हम वहां पे वेयर कैर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? वेयर कैर का। और वेयर कैर इग्नोर केस क्या है? वेयर कैर इग्नोर केस बेटा ये है कि आप जब कोई भी टेक्स्ट एंटर कराएंगे, यहां क्या लिखा है, stores the up the specified length. आपने बोला कि आपको 20 कैरेक्टर्स का एक टेक्स्ट एंटर कराना है। Comparisons are not case sensitive but store capital as you type them. देखिए ये क्या करेगा कि भाई आप जो भी लिख रहे हैं, आप अगर आपने मान लीजिए आपने लिखा मेरा नेम लिख रहे हैं, कॉलम एक नेम नाम का कॉलम है, उसमें आप नेम कैपिटल लेटर्स में लिख रहे हैं, ठीक, स्मॉल लेटर्स में लिख रहे हैं, तो ये क्या करेगा, उनको कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट कर देगा। उनको क्या करेगा, कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट कर देगा। और कोई फिक्स्ड लेंथ नहीं होगी, कोई फिक्स्ड लेंथ नहीं होगी, आप पे डिपेंड करता है कि आप कितने कैरेक्टर्स इंसर्ट कराना चाहते हैं, ठीक है। तो ये सारे डेटा टाइप कॉलम पे वर्क करेंगे और हमें वहां पे वर्क कराने जहां पे हमारा डेटा किसके फॉर्म में हो, टेक्स्ट के फॉर्मेट में हो या नंबर और टेक्स्ट के फॉर्मेट में हो। कि भाई हमारे पास एक कॉलम है नेम नाम का, तो हमें पता है कि नेम हमारे टेक्स्ट के फॉर्मेट में होंगे, या हमारा एक कॉलम है एड्रेस नाम का, एड्रेस नाम का, तो वहां पे एड्रेस, तो एड्रेस में नंबर भी आ सकता है, उसमें टेक्स्ट भी आ सकता है, तो वहां पे हम इन तरह का डेटा टाइप्स का यूज कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह के डेटा टाइप्स का यूज कर सकते हैं। तो आपको याद रखना है कि टेक्स्ट अल्फान्यूमेरिक में कौन कौन से डेटा टाइप्स होते हैं, तो एग्जाम में ये पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। और ये डिस्क्रिप्शंस भी आपको पढ़ने हैं, ठीक है, सिंपल चीजें हैं, कोई डिफिकल्ट चीजें नहीं है। अब बाइनरी टाइप क्या है कि भाई आप चाहते हैं, बाइनरी का मतलब क्या है कि जीरो वन की फॉर्मेट में, कि आपको किसी कॉलम के अंदर मान लीजिए एक कॉलम है, एक कॉलम है उसमें आपको इमेज इंसर्ट करानी है, इमेजेस लगानी है कि भाई हमारे पास 10 स्टूडेंट हैं और 10 स्टूडेंट की हर एक की इमेजेस हमें चाहिए, हर एक की क्या चाहिए बेटा, इमेजेस चाहिए, तो हम वहां पे बाइनरी टाइप का डेटा यूज टाइप यूज कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो बाइनरी डेटा टाइप के अंदर क्या आता है कि binary data types are the use for storing data in binary formats. Binary data types in data can be use to storing photos, music files in general files format. कि भैया आपको अपने डेटाबेस के अंदर एक टेबल है और मान लीजिए टेबल के अंदर एक कॉलम है जहां पे इमेजेस का कॉलम है और वो इमेजेस के कॉलम में स्टूडेंट्स की फोटोज है। अगर आपको वो फोटोज टेबल के अंदर इमेजेस वाले कॉलम में इंसर्ट करानी है तो आपको उस इमेज वाले कॉलम को डेटा टाइप क्या देना पड़ेगा, बाइनरी टाइप देना पड़ेगा, और इनमें से आप कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है, कि भाई आप अगर लॉन्ग बाइनरी देते हैं, लॉन्ग वेयर बाइनरी देते हैं तो आप इमेज करा सकते हैं, ठीक है, कोई भी मल्टीमीडिया करा सकते हैं, मतलब कोई भी मल्टीमीडिया करा सकते हैं। आप अगर बाइनरी देते हैं तो यहां पे बेटा क्या है, यहां पे फिक्स्ड है, ये फिक्स्ड है, फिक्स कि आपको इतने टाइप इतना ही फिक्स मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा, ठीक है। वेयर बाइनरी यहां पे फिक्स नहीं है कि भाई फिक्स नहीं, साइज फिक्स नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे साइज फिक्स है, यहाँ पे फिक्स है, नहीं फिक्स है, और ये इमेज है। तो बाइनरी टाइप का हम तब यूज करते हैं कि अगर किसी कॉलम के अंदर हमें इमेजेस, ऑडियोज, वीडियोज, ठीक है, अगर किसी कॉलम के अंदर हमें क्या करानी है, स्टोर करानी है, इस तरह का डेटा स्टोर कराना जो कि बाइनरी टाइप का डेटा है, तो हम इन सारे डेटा टाइप्स का यूज करते हैं। हमारे रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि हम कौन सा डेटा टाइप यूज करना चाहते हैं बच्चे। तो आपको बस याद रखना है कि बाइनरी टाइप्स के अंदर कौन से डेटा टाइप्स हैं, ये डेटा टाइप्स है लॉन्ग वेयर बाइनरी, बाइनरी और वेयर बाइनरी, ठीक है। अब आता है डेट टाइम डेटा टाइप। अब मान लीजिए आपने कभी ना तो कभी देखा होगा कि भाई आपके स्कूल के अंदर जो टेबल्स होती हैं, स्कूल के किसी रजिस्टर में देखा होगा, कभी ना तो कभी आपने देखा होगा कि टेबल्स में date of birth, date of joining, ठीक है, डेट लिखी रहती है। तो अगर आपके पास टेबल्स के अंदर एक कोई ऐसा कॉलम है जहां पे हम डेट और टाइम का यूज कर रहे हैं, हम जहां पे डेट और टाइम का यूज कर रहे हैं कि भाई हमें यहाँ डेट बतानी है, टाइम भी बताना है, ये कॉलम टाइम का, ये डेट का है, तो वहां पे उस कॉलम के अंदर हम डेट और टाइम का डेटा टाइप यूज कर सकते हैं, ठीक है। ठीक, समझ रहे कि आप भाई कोई कॉलम है आपके पास, कोई भी कॉलम है जिसमें कि आपका डेट और टाइम का कॉलम है, तो अगर आपको उस कॉलम के अंदर डेट और टाइम के फॉर्मेट में डेटा स्टोर कराना है तो आप वहां पे ये डेटा टाइप्स का यूज कर सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं डेट। तो अगर आपको मंथ, डे, ईयर स्टोर कराना है कि भाई आपका ईयर वाला कॉलम है या डेट वाला कॉलम है, तो वहां पे आप डेट यूज करेंगे। अगर आपको टाइम कराना है, टाइम कराना है कि भाई इस टाइम इस इस टाइम पे ये कॉलम में, ठीक है, टाइम पे कराना है, तो आप टाइम का यूज करेंगे। टाइम इस टाइम मतलब आप टाइम भी बताना चाहते हैं और डेट भी बताना चाहते हैं, दोनों साथ साथ, store date and time information. तो आप ये डेटा टाइप का यूज कर सकते हैं कि हमारे पास मान लीजिए कॉलम है, स्टूडेंट का नेम है, ठीक है, स्टूडेंट का सब्जेक्ट है, स्टूडेंट का एड्रेस है, स्टूडेंट की डेट ऑफ ज्वाइनिंग है और किस टाइम को ज्वाइन किया था वो भी है। तो अगर डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या हो गई, डेट हो गई, तो वहां पे हम डेट टाइप का यूज कर लेंगे। और टाइमिंग क्या है, टाइमिंग वाले में टाइम का यूज कर लेंगे, ठीक है। तो अगर इस तरह का कॉलम है जिसमें कि डेट और टाइम की बात हो रही है, तो उस कॉलम में हम इस तरह का डेटा टाइप्स का यूज करते हैं। समझ गए बात, सिंपल बातें हैं, बस याद रखना। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल है हमारे पास। अब बच्चे देखो, मेरे पास यहाँ पे फील्ड नेम है, मतलब यहाँ पे कॉलम के नेम है। अब जो अभी तक बातें पढ़ी तुम्हें समझ में आ जाएंगी। यहाँ पे कॉलम नेम है। अब नेम का हमने बात की तो नेम क्या है, टेक्स्ट के फॉर्मेट में होता है, तो टेक्स्ट के फॉर्मेट के लिए हम वेरकैर यूज कर सकते हैं, और हमने लेंथ भी बता दी है, ठीक है।
हमें पता है रोल नंबर, रोल नंबर हमारे टू टू नंबर्स के हो सकते हैं, थ्री नंबर्स के हो सकते हैं ज्यादा से ज्यादा। तो हमने यहाँ पे टाइनी इंट यूज कर लिया है और हमें पता है इसकी रेंज जीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव होती है। हमने लेंथ भी बता दी है कि हमने लेंथ भी बता दी है, हमें तीन नंबर का रोल नंबर चाहिए, चाहे वन ट्वेंटी थ्री ऐसा कुछ एग्जांपल ले लेते हैं। Date of birth, date of birth क्या है? डेट ऑफ बर्थ का मतलब डेट बतानी है, तो हमने डेटा टाइप क्या लिया है? डेट लिया है। इसका फॉर्मेट क्या होता है? डेट, मंथ और ईयर। डेट पहले आएगी, मंथ बाद में, फिर ईयर, ठीक है। क्लास, तो क्लास पता है आपको, क्लास टेंथ होगी, ठीक है, क्लास टेंथ हो सकती है, ऐसे ट्वेल्थ हो सकती है, ठीक है। तो कैरेक्टर कर लिया है और हमें सिर्फ यहां पे एक कैरेक्टर बताना है, ठीक। फोन नंबर आपको पता है, फोन नंबर हमारे जैसे कुछ भी हो सकते हैं, फोन नंबर हमारे कुछ भी हो सकते हैं। तो फोन नंबर ये क्या है हमारे इंटीजर फॉर्मेट में, और काफी लंबा फॉर्मेट है, तो हमने क्या यूज कर लिया, इंटीजर, और लेंथ क्या बता दी, टेन। हमने लेंथ क्या बता दी बेटा, टेन बता दी। ईमेल, ईमेल में हमने वेरकैर यूज किया है, क्योंकि वेरकैर में वेरिएबल्स भी आ सकते हैं, नंबर्स भी आ सकता है, सब कुछ आ सकता है। और लेंथ भी बता दी कि सेवेंटी फाइव, कि सेवेंटी फाइव कैरेक्टर्स क्या हो सकते हैं, स्टोर करा रहे हैं। कलर, कलर फील्ड का नेम है, तो वेरकैर यूज कर लिया। टेक्स्ट, टेक्स्ट और अल्फा न्यूमेरिक दोनों के लिए होता है वेरकैर, ठीक है। टेक्स्ट और अल्फा न्यूमेरिक मतलब उसमें नंबर भी आ सकते हैं, टेक्स्ट भी आ सकते हैं। लोकेशन, एड्रेस मतलब तो एड्रेस में नंबर भी होता है और टेक्स्ट भी होता है, तो वेरकैर हो गया। तो लेंथ भी बता दिए, तो ये हम कर सकते हैं। तो ये हमें फील्ड का जब नाम बनाते हैं, जब हम कॉलम बनाते हैं, तो हमें यह बात पता होनी चाहिए कि उस कॉलम के अंदर किस तरह का डेटा स्टोर होने वाला है, और उसी तरह से हम डेटा टाइप को पिक करते हैं, ठीक है। मैं आपको आगे आने वाली क्लासेस में बताऊंगा, जब टेबल क्रिएट करूंगा, जब टेबल के कॉलम्स को क्रिएट करूंगा, तो आपको यह भी बताऊंगा कि हमें डेटा टाइप कैसे लिखना है और किस तरह से बनाना है, तो आपको ज्यादा चीजें क्लियर हो। तो अभी इस लेक्चर में जितने अभी टाइप्स पढ़े उनके अंदर जितने डेटा टाइप्स को वो सारे आपको याद रखने हैं, ठीक है बच्चों। चलिए अब देखिए, <clears throat> तो अभी जो पीछे एग्जांपल देखा, तो नेम में भाई नेम आ गए, रोल नंबर में इंटीजर टाइप है, ये टेक्स्ट है, ये टेक्स्ट टाइप है, ये नंबर है इसके अंदर, ठीक है, कॉलम के अंदर। यहाँ पे डेट फॉर्मेट है, यहाँ डेट है, यहाँ पे सिंगल कैरेक्टर है, ये सिंगल कैरेक्टर है तो कैरेक्टर का यूज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे इंटीजर है, ये कैरेक्टर का, क्योंकि इसमें सारे कॉलम, इस कॉलम के में डेटा कैसा है, कैरेक्टर्स की फॉर्मेट में, इसमें डेट की फॉर्मेट में है, इसके इंटीजर की फॉर्मेट में है, इसके टेक्स्ट की फॉर्मेट में है, यहाँ पे इंटीजर की फॉर्मेट में है, यहाँ पे वेरकैर है पूरा डेटा, इस कॉलम का टाइप क्या है, वेरकैर है, इस कॉलम का भी टाइप क्या है, वेरकैर है, इस कॉलम का भी टाइप क्या है, वेरकैर है। तो ये हमें बताना पड़ता है कि हर एक कॉलम के अंदर किस तरह का डेटा स्टोर होगा, ठीक है बच्चों। तो आई थिंक ये चीजें आपको क्लियर होंगी। बस इस लेक्चर से, इस सेक्शन से आपको दो से तीन मार्क्स के क्वेश्चन मिल सकते हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि डेटा टाइप पूछा जाता है, क्योंकि जब भी टेबल क्रिएट करते हैं और जब भी कॉलम्स के नेम बनाते हैं तो उसको कॉलम्स का नेम बनाने के लिए उसके साथ डेटा टाइप भी बताना हमें पड़ता है कि किस तरह का डेटा आप वो कॉलम कंटेन करेंगे।
ठीक है, तो ये हमें खुद सोचना पड़ता है, ये हमें खुद अपने बात को बताना पड़ता है कि हम भाई क्या चाहते हैं। ठीक है, तो आई थिंक ये लेक्चर क्लियर होगा, ये सेशन क्लियर होगा कि डेटा टाइप्स क्या है in open office. Open office हमारा सॉफ्टवेयर है और आने वाली क्लासेस में हम आगे बात करेंगे क्रिएट टेबल्स, कि टेबल कैसे क्रिएट करेंगे Open Office में, जिसको मैं आपको थ्योरी और प्लस प्रैक्टिकल दोनों बताऊंगा। ठीक है, तो अगर मेरे लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं, ऐसे ही और भी लेक्चर्स आते रहेंगे, तुम्हारी पूरी प्लेलिस्ट मैं कंप्लीट करा दूंगा, पूरा सिलेबस कंप्लीट करा दूंगा कि कहीं भी तुम्हारा नुकसान ना हो या तुम्हारा कहीं भी मतलब आप बोर्ड की प्रिपरेशन अच्छे से कर पाए। ठीक है बच्चों, तो अगर लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो क्लास को शेयर करो फ्रेंड सर्कल में और दोस्तों से बोलो कि Doubtnut के चैनल पे नाइन टेंथ वाले को सब्सक्राइब कर दो और IT 402 की ऐसी और क्लासेस मिलती रहेंगी जिससे कि आपकी बोर्ड की प्रिपरेशन अच्छी हो जाए। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए।